अब्सक्राइब कॉजूम्मर आविकनी मिशने में आपका स्वागत है आज आặng चर्चा करेंगे एएरलाइन्स की डेफिशन्सी के बारेमें एरलाइंस की फ्लाइट जनरली डिले भी होती हैं, कैंसल भी होती हैं, किन्तो कंजुमर को उससे कितना नुकसान होता है, इस पर डिपेंड करता है कि एरलाइंस को डेफिशेंट माना जाए या ना माना जाए मेरा मिशिन है आप सब लोगों को कंजुमर कोर्ट से क्या राहत मिल सकती है और खरीदारी करते समय आपको किन-किन बातों का ज्यान रखना चाहिए हमारे इस वीडियो में दी गई जानकारी के अलावा भी आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स और अपने प्रश्ण लिख सकते हैं हम हर अविवार को एवरी संडे लाइव चैट में आपके प्रश्ण सुनते हैं और उनके डारेक जवाब देते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आइकन बटन को प्रेस अवश्य करिए ताकि हमारे फ्यूचर आप लोड्स आपको आटोमाटिकली मिलते रहें और हम आपसे जोड़ रहें तो हम आज डिसकस करेंगे एक केस के बारे में जो पंजाब स्टेट कंजूमर डिस्प्यूट रिड्रसल कमिशन ने डिसाइड किया और ये माटर डिस्टिक फोरम से चलता हुआ स्टेट कमिशन तक पहुचा डिस्टिक फोरम ने कंजूमर के फिवर में और किया और को हैदराबाद से डेली ट्रैवल करना था और आगे से उसको कनेक्टिंग फ्लाइट रेनी थी आनदर दूसरे डेस्टिनेशर पर पहुचने के लिए हैदराबाद से चलने वाली फ्लाइट एक घंटा दस मिनट डिले हुई और एरलाइन ने डिले का सार्टिकेट भी इश हो गई और उसको दिल्ली पहुचकर बाहर रोड ट्रैवल करना पड़ा आपने डेस्टिनेशन पर पहुचने के लिए जिससे उसका फर्दर डिले तो हुआ ही उसको एडिशनल एक्सपैंसेज भी बियर करने पड़े कंप्लेंट ने एरलाइन से कंपनसेशन के डिमांड की और कंपनसेशन उसे नहीं दी गई तो कंजूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम में कंजूमर ने कंप्लेंट लगाई district forum ने complainant के पक्ष में फैसला किया और उसको compensation अलॉकी airlines इस order के against appeal में state dispute consumer redressal commission के सामने आई state commission के सामने जो main question था वो ये था कि क्या delay का ऐसा कारण था जिससे airline को immunity मिले जा जिससे वो उनको exemption मिल सके कि delay तो होता ही है इस case में aircraft rules 1937 rule 133 को applicable मानते हुए airline ने अपना defense रखा state commission ने सारे rules की जांच की उसमें एक exception clause थी rule 1.4 1.5 जिसमें airlines को permission होती है या airlines को libel नहीं माना जाता यदि किसी weather के reason से या security के risk के reason से या कोई technical fault हो उसके कारण या कोई ऐसा कारण जो उसके beyond control हो इस चार स्थितियों में यदि matter delay होता है तो इसके लिए compensation permitted नहीं होती ये exempted होती ये exemption clauses है aircraft rules में किन्तु इस case में एक तो certificate issue करने के साथ कोई भी कारण नहीं बताया गया उसको blank रखा गया और consumer को एक तरह से पूरी information नहीं दी गई दूसरी बात ये reason कि 16 और passengers को भी हैदराबाद से दिली जाना था और उनकी प्रतिक्षा करनी थी इसके कारण flight का delay होना तो बहुत बड़ी deficiency मानी जाएगी क्योंकि उन 16 passengers को accommodate करने के लिए आपने बाकी सारे passengers का जाना रोका डिले किया और यहां तक कि उनकी connecting flight पी मिस हो गए तो State Commission ने भी Consumer Dispute Redressal Forum के order को confirm किया और compensation देने के आदेश दिये क्योंकि ये कारण इन चार कारणों के बीच में नहीं आते थे और aircraft को इससे छूट नहीं मिल सकती Thank you very much friends बने रहे हैं हमारे साथ हमारे चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए आइकन बटन का ज़रूर दबा दिजिए ताकि हमारे future uploads आपको notify होते रहें और हम फिर मिलेंगी एक नए ऐसी ही विशे के साथ Thanks